Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग Index Number चैप्टर को स्टार्ट करेंगे, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है और काफ़ी सारी नई नई चीज़ें आपको इस चैप्टर में सीखने को मिलेगी। सो Index Number के सबसे पहले मीनिंग से स्टार्ट करते हैं। Index Number होता क्या है? Index Number एक तरीके का मेजरमेंट होता है गाइस, जिसमें आप चेंज को कैलकुलेट करते हो, यानी कि एक समय से दूसरे समय में आए चेंजेस को कैलकुलेट करते हैं हम किसमें? Index Number में। जैसे कि महंगाई कितनी बढ़ी, ठीक है, लोगों का खर्चने का पैटर्न कितना बढ़ा, लोगों के खर्चे कितने बढ़ गए, 2010 में कितने थे, 2020 में कितने हो गए। तो ये सारी चीजें जो कैलकुलेट करी जाती हैं ये थ्रू द Index Number करी जाती हैं, ठीक है। सो Index Number के दो आपको मेथड गिवन है, first is unweighted and the second is weighted, ठीक है। अनवेटेड को सिंपल मेथड भी कहते हैं, तो इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, सिंपल एग्रीगेटेड, एग्रीगेटिव, ठीक है, and average of price relative. वहीं पर वेटेड को भी दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, aggregative and average of price relative. Weight है यहाँ पर और यहाँ पर वेट नहीं है, बात खत्म, बस इतना सा फर्क है। अब गाइज आज की इस वीडियो में हम वेटेड या अनवेटेड यानी कि सिंपल के दोनों मेथड सॉल्व करना सीखेंगे, जो कि बहुत आसान है, बहुत आसानी से आप सीख सकते हो। तो सबसे पहले इसके कुछ बेसिक कंसेप्ट को सीखते हैं। आपको क्वेश्चन में कुछ एक ऐसा साल गिवन होगा जो पहले बीत चुका है, ठीक है, जिसके बेस पर आप कंपेयर करोगे। लाइक अगर मैं एग्जांपल लूं 2010 और 2020, तो इसमें से पुराना साल कौन सा है? 2010 है, जिसके बेस पर आप कंपेयर करोगे तो 2010 को हम बेस ईयर बोलेंगे। क्या बोलेंगे? Base year. 2020 इसको हम करंट ईयर बोलेंगे, ठीक है। आपको कोई भी साल, अभी जैसे इधर मैंने क्वेश्चन ले रखा है 2020 और 21 है, तो बेस ईयर पहले वाला होगा जो पहले बीत चुका है 2020, और उसके बाद जो नया साल है 2021 करंट ईयर होगा, ठीक है। अब इसमें आपको दो चीजें गिवन हो सकती है, प्राइस चीजों के या फिर उनकी क्वांटिटी। तो बेस ईयर के प्राइस को P0 बोलेंगे और क्वांटिटी को Q0। सिंपल, 0 से डिनोट करता है, प्राइस है तो P, क्वांटिटी है तो Q। वहीं पर करंट ईयर है तो प्राइस है तो P1, क्वांटिटी है तो Q1। इजी है। अब गाइज यहाँ पर मैंने नंबर्स लिए हैं, लेट सपोज करो कि ये प्राइस है, तो मैं इसको P0 से डिनोट करूंगी और इसको P1 से, ठीक है। आपको सबसे पहले इसे डिनोट करना सीखना है, तो वो तो आपको बहुत आसान है मतलब समझना। अब इसके बाद यहाँ पे कुछ भी कमोडिटी दे सकते हैं, वो A B C D E या फिर कोई नेम भी दे सकते हैं, ठीक है। अब आपको सिंपल मेथड में फॉर्मूला बताती हूँ जो कि बहुत आसान है।
Summation of P one divided by P zero into hundred, यानी कि करंट ईयर के जो टोटल है उसको हमें बेस ईयर के टोटल से डिवाइड करना है, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। हमने यहाँ पे ऑलरेडी टोटल कर रखा है। अभी P1 हमारा कितना आ रहा है guys, price of current year का टोटल, तो अगर आप इसका टोटल करोगे ये आ रहा है 1062। बेस ईयर का टोटल कितना आ रहा है 311 इंटू हंड्रेड। आपसे वो बोलेंगे कैलकुलेट द प्राइस इंडेक्स, तो प्राइस इंडेक्स को हम डिनोट करते हैं पी जीरो वन, यानी कि जीरो से वन, यानी कि बेस ईयर से करंट ईयर में कितना चेंज आया। तो आपको यहाँ क्या लिखना है, पी जीरो वन, और फिर आप फॉर्मूला लगा दोगे। अब इसको आपको सिंपली डिवाइड करना है और आपका आंसर आ जाएगा। तो अगर आप इसे कट करोगे गाइस तो 311 का टेबल बड़ा आसान सा होता है। आ, ठीक है, फाइव से किया तो ये आ गया। अब अगर 311 106 पे तो जा नहीं सकता, तो 1062 लिया तो 3 से जाएगा। 1062 डिवाइडेड बाय माइनस करेंगे इसमें 3 पर क्या है हमारा 933। तो इस तरीके से डिवाइड जब आप करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। मैं अभी पूरा सॉल्व नहीं कर रही गाइस, क्योंकि मुझे बेसिकली कंसेप्ट आपके क्लियर करने हैं। तो आप जब डिवाइड करोगे आपका आंसर आ जाएगा। तो ये हम लोगों का कौन सा मेथड हुआ, सिंपल एग्रीगेटिव, जिसमें हमने प्राइस इंडेक्स निकालना सीखा। अब अगर गाइस प्राइस इंडेक्स की जगह वो क्वांटिटी इंडेक्स बोल दें तो आपका Q01 यानी कि क्वांटिटी इंडेक्स को कैसे डिनोट करेंगे, Q01, बेस ईयर से करंट ईयर पे जाना, और फॉर्मूला हो जाएगा समेशन ऑफ P1 था Q1 हो जाएगा समेशन ऑफ Q0 into hundred, यानी कि जहां पर P था वहां पर अब क्या आ जाएगा, Q आ जाएगा, क्योंकि क्वांटिटी इंडेक्स है। ठीक है, तो इस चीज को आपको नॉर्मली जैसे आपने P का समेशन किया, P0 का किया, ऐसे ही आपको Q1 एंड Q0 का समेशन करना है। ठीक है, तो इसके थ्रू आप सिंपल एग्रीगेट सीख सकते हो। अब हम बात करते हैं guys average of price relative method. Average of price relative बहुत ही आसान मेथड है। इसका फॉर्मूला अगर आप देखोगे, समेशन बाहर है, अंदर क्या है P1 one upon P zero into hundred, और उसको डिवाइड करा है हमने नंबर ऑफ आइटम यानी कि एन से। अब मैं इस फॉर्मूले को इधर लिखती हूँ ताकि आपको थोड़ा अच्छे तरीके से समझ आए। समेशन का साइन बाहर है, P1 one upon P zero into hundred divided by N. ठीक है, तो इसका मतलब होता है कि हमें जो प्राइस रिलेटिव निकालना है गाइस, उसका फॉर्मूला क्या होता है, P one upon P zero into hundred. आपको हर स्टेज पर वो करते हुए जाना है। हर स्टेज बोले तो, हर स्टेज बोले तो यहाँ पे P1 हमारा 200 है, इसको हमें डिवाइड करना है 100 से इंटू हंड्रेड, तो 200 डिवाइडेड बाय 100 कितना हो जाएगा आपका, टू मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड तो आंसर इज टू हंड्रेड। इसी तरीके से forty divided by eight into hundred, तो ये आ गया five hundred. Sixteen divided by two into hundred, ये आ गया आपका एट हंड्रेड। फिर eight hundred divided by two hundred into hundred, ठीक है, आ, ये आ गया आपका फोर हंड्रेड। इस तरीके से six divided by one into hundred, six hundred. आपको इसका अब समेशन लेना है, तो सबसे पहले समेशन लेते हैं ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, ठीक है। अब आपको इसे फॉर्मूले में पुट करना है। समेशन, किसका समेशन? P1 अपॉन में P0 इंटू हंड्रेड हमने हर एक स्टेज पर किया है, हमने उनको टोटल करके, सिंपल वाला मेथड नहीं है ये, प्राइस रिलेटिव है, यानी कि हर एक स्टेज पर P1 अपॉन P0 लगेगा। सॉल्व करोगे उसका समेशन लोगे, पच्चीस सौ आया। कितने आइटम्स हैं? One two three four five, five से डिवाइड कर दिया, देन पाँच सौ आपका आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से गाइस आपका average of price relative solve होगा। लेकिन अगर यही क्वांटिटी होती तो आपका ये फॉर्मूला कैसे चेंज हो जाता, P की जगह Q आ जाता। तो आपको बस ये सीखना है। बाकी आपको एक और इसमें कंसेप्ट आता है, कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि आपको वो ये कह सकते हैं कि बेस ईयर आपको आ, जैसे बहुत सारे ईयर गिवन है, चलो ठीक है, उसमें मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी ताकि वो क्वेश्चन कराऊं अगर कोई डाउट होगा तो। इसके अलावा अगर आपके कोई डाउट है गाइस तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो इंस्टाग्राम पर। Thank you.